नमस्कार आप देख रहे हैं निउस बन इलेबन मैं हूँ आपके साथ कृतिका बिहार में कोरोना संक्रमन का खतरा बढ़ता ही जा रहा है कभी रोजगार को लेकर प्रवासी मजदूरों से बात करते नजर आते हैं दरसल मुख्य मंत्री निटीज कुमार स्वास्त सेवाओं की समिक्षा बैठक कर रहे हैं निटीज कुमार स्वास्त मंत्री मंगल पांडे और मुख्य सचीव दिपक कुमार भी मौजूद हैं सारे मंत्री मंडल बिभागे समिक्षा कर रहे हैं आपको बता देती हूँ निटीज कुमार ने पिछले दिनों राज्य के अंदर प्रती दीन 10,000 कोरोना टेस्ट कराने का टार्गेट रखा था लेकिन अब या कोरोना टेस्ट पूरा नहीं हो सका इस बीच सीम निटीज कुमार स्वास्त विभाग के अधिकारियों के साथ इसको लेकर चर्चा कर रहे हैं आखिर कैसे 10,000 कोरोना टेस्ट रोज हो सकता है बिहार में प्रवासी मजदूरों के आने से बिहार में लागातार कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ती ही नजर आ रही है प्रवासी मजदूरों को सैंपल जाच भी तेजी से करना होगा क्यूंकि अब तक करीब 15,000,000 से अधिक प्रवासी बिहार आ चुके हैं स्वास्त मंतरी मंगल पांडे ने जानकारी दी है कि कोरोना की जाच के लिए मसीन पटना के आर-MRI पहुच गया है भारत सरकार ने ICMR ने इन्हें भेज दिया है इस मसीन से प्रती दिन 1000 सैंपल की जाच हो सकती है अगले सब्ता से इस मसीन की जाच सुरू हो जाएगी इस मसीन से प्रती दिन 1000 जाच की छमता बढ़ जाएगी लेकिन सीम का टारगेट 10,000 जाच रोज का है क्योंकि प्रवासियों के आने से संक्रमित मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है बिहार जहारखन की तमाम खबरों के लिए बने रहे News 11 के साथ नमस्कार बिहार और जहाटखन की तमाम खबरों के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें